Hello friends, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब ठीक होंगे। फ्रेंड्स, आज की जो remedy है ना बहुत ही अच्छी है। अगर आप इसे लगाते हैं अपने चेहरे पे तो इससे एक तो आपके चेहरे की जितनी भी झाइयाँ हैं वो जाएगी, साथ में अगर आपके चेहरे पे झुर्रियाँ हैं वो भी जाने वाली हैं। आपके चेहरे पे बहुत अच्छा ग्लो आने वाला है। पिंपल्स की प्रॉब्लम है, दाग धब्बों की प्रॉब्लम है तो वो भी दूर हो जाएगी। आपके चेहरे पे फेशियल जैसा निखार भी आएगा। तो आप इस remedy को ज़रूर यूज़ करना। इसे बनाना भी बहुत आसान है, लगाना भी बहुत आसान है। अगर धूप की वजह से आपके चेहरे पे टेनिंग हो चुकी है तो वो भी दूर होने वाली है। ये जो फेस पैक है ना बहुत सारे काम करने वाला है आपके चेहरे पे, और जब आप इसे लगाएंगे तो एक बार में ही आपके चेहरे पे बहुत अच्छा फ़र्क आएगा। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं इस remedy को किस तरह से बनाना है, किस तरह से लगाना है। तो फ्रेंड्स, इस remedy को बनाने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक चम्मच चावल का आटा। चावल का आटा जो है हमारे चेहरे पे स्क्रब का काम करता है, दाग धब्बों को दूर करता है, झाइयों को दूर करता है, हमारी स्किन को टाइट बनाने में बहुत अच्छी हेल्प करता है। तो ये जो फेस पैक है ना स्क्रब का भी काम करेगा, फेस पैक का भी काम करेगा। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है आधा चम्मच चंदन पाउडर। तो फ्रेंड्स, चंदन पाउडर जो है ना हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है, और चंदन पाउडर हमारे चेहरे पे जो पिंपल्स होते हैं उन्हें ठीक करता है, क्योंकि ये जो चंदन पाउडर है हमारे चेहरे पे ठंडक भी देता है। तो अगर आप चंदन पाउडर लेते हैं ना तो इससे आपके चेहरे पे झाइयाँ भी दूर होगी। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है ऑरेंज पील पाउडर। एक चम्मच मैंने यहाँ पे ऑरेंज पील पाउडर लिया है, जो कि हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। उसके बाद मैंने यहाँ पे चुटकी भर कस्तूरी हल्दी ली है। कस्तूरी हल्दी जो है ना हमारे चेहरे के रंग को निखारती है, पिंपल्स पे काम करती है, एंटीबायोटिक का काम करती है हल्दी जो है। तो यहाँ पे मैंने कस्तूरी हल्दी का यूज़ किया। अगर आप किचन वाली हल्दी ले रहे हैं तो बिल्कुल थोड़ी सी लेनी है। उसके बाद मैंने यहाँ पे एलोवेरा जेल लिया है, जो कि बहुत सारे फ़ायदे करता है हमारे चेहरे पे, सब जानते हैं। एलोवेरा जेल अगर आपके पास फ्रेश है तो आप फ्रेश भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे मार्केट वाला लिया है। उसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ कच्चा दूध। कच्चा दूध जो है फ्रेंड्स, हम सब जानते हैं हमारे चेहरे पे जितने भी गंदगी है उसे साफ़ करता है, झाइयों की प्रॉब्लम को दूर करता है। तो मैंने यहाँ पे कच्चे दूध का यूज़ किया है। थोड़ा थोड़ा करके इसके अंदर दूध डालना है और अच्छे से ये जो फेस पैक है मिक्स कर लेना है। इसे ज़्यादा पतला नहीं करना है, ना ही गाढ़ा बनाना है, इस बात का ध्यान रखें। थोड़ा थोड़ा करके इसके अंदर दूध डालें, अच्छे से इसे मिक्स करें। एक से दो मिनट आप जब मिक्स करेंगे ना तो बहुत अच्छा फेस पैक बनके तैयार हो जाएगा। बिल्कुल क्रीम की तरह ये जो फेस पैक है बनके तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से इसे मिक्स कर लिया है। फ्रेंड्स, ये जो फेस पैक है आपके चेहरे पे बहुत सारे काम करने वाला है, क्योंकि हमने इसके अंदर एलोवेरा जेल भी डाला है। एलोवेरा जेल हमारे दाग धब्बों को, झाइयों को दूर करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। अगर आपके चेहरे पे झुर्रियाँ आ गई है तो वो भी ठीक हो जाएगी।
तो सबको अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया, चलिए इसे लगा लेते हैं। उससे पहले फ्रेंड्स आज का वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे भी प्रेस करें ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूँ उसे आप सबसे पहले देख पाएँ। और आप इस फेस पैक को हफ्ते में कम से कम दो से तीन बार ज़रूर लगाएं अगर अच्छा रिजल्ट चाहिए तो। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं इसे किस तरह से लगाना है। तो फ्रेंड्स आपको क्या करना है, इसे पूरे चेहरे पे अच्छे से लगा लेना है। ये जो फेस पैक है पूरे चेहरे पे अच्छे से लगाना है। आप चाहे तो इसे स्टोर भी करके रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। एक से दो दिन के लिए आप इसे स्टोर भी कर सकते हैं। अच्छे से पूरे चेहरे पे लगाएं और लगाने के बाद आपको इसे छोड़ देना है पंद्रह मिनट के लिए। उसके बाद पानी लगा के पूरे चेहरे को मसाज करते हुए धोना है। तो मैंने इसे पंद्रह मिनट लगा के रखा और उसके बाद मैंने मसाज करते हुए अपने चेहरे को धो लिया। अगर आप हफ्ते में इसे दो बार लगाते हैं, स्क्रब करना चाहते हैं तो आप मसाज करते हुए धोएं। अगर आप फेस पैक की तरह लगाते हैं तो इसे लगा के रखें, पंद्रह मिनट के बाद जब सूख जाए हल्का सा तो पानी लगा के आप अपने चेहरे को धो सकते हैं। हल्की हल्की मसाज करनी है, एक से दो मिनट, इससे ज़्यादा नहीं करनी है। और आप देख सकते हैं मेरे चेहरे पे बहुत अच्छा ग्लो आया है। जितनी भी गंदगी होती है चेहरे पे वो निकल जाती है, आपकी स्किन बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाती है, आपके चेहरे पे जो झाइयाँ हैं, दाग धब्बे हैं, झुर्रियाँ हैं वो भी ठीक हो जाते हैं। तो आप इस remedy को ट्राई कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।